Hey guys, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसे कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह पाँच बजे और आठ बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है। सुबह पाँच बजे वाला बारह से पंद्रह मिनट का और सुबह आठ बजे वाला चालीस से पचास मिनट का सेशन होता है, जिसके अंदर हम लोग इंडिया के इंपॉर्टेंट current affairs जो कि कवर करते हैं। हम लोग इंडिया के सारे न्यूज़पेपर को देखते हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आ सकता है। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज है सुबह के पाँच बज चुके हैं और सत्ताईस तारीख की आज ट्वेंटी सेवन ऑफ जुलाई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं दोस्तों आज क्या क्या महत्वपूर्ण है जो कि हुआ है। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों, तो निम्नलिखित में से किसने हाल ही में किसने हाल ही में शिलोंग में इंटर स्टेट बस टर्मिनल का जो है वो उद्घाटन किया है? ये क्वेश्चन ऑफ द डे था कल का, तो इसका आंसर के बारे में देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो आप सभी को मालूम है कि अमित शाह है, डी आपका सही आंसर है, जिनके द्वारा इस बस टर्मिनस की शुरुआत है जो कि करी गई है। होम मिनिस्टर है अपने, और ये सारे नॉर्थ ईस्ट की जो कैपिटल्स है ना, उनको रेलवे और एयर के द्वारा कनेक्टिविटी की बात की गई है दो हज़ार तेईस और चौबीस तक। अभी प्रॉब्लम क्या है कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर गुवाहाटी को सेंटर बनाना पड़ता है, फिर सब जगह आप घूमने जाते हो या फिर सब जगह पे आपको कनेक्टिविटी के लिए रोड का माध्यम लेना पड़ता है। एयरपोर्ट हो गया, रेलवे का तो कनेक्टिविटी ये बहुत ही कम है, जो कि हमारे लिए बहुत नुकसान है, क्योंकि अगर वहां पे कनेक्टिविटी अच्छी होगी ना तो आप टूरिज्म को बहुत फायदा मिलेगा, वहां पे लोग भी आपस में जा सकते हैं, आ सकते हैं, काम कर सकते हैं। ठीक है, इकोनॉमी और डेवलपमेंट को लेकर ऐसा किया जा रहा है। तो अड़तालीस करोड़ रुपए हैं दोस्तों जो कि यहाँ पे फंड किए गए हैं। साथ में अगर आप इंडिया में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के टॉप एजुकेटर से घर बैठे पढ़ना, तो आप Unacademy प्लस ले सकते हैं। Unacademy प्लस पे दोस्तों आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। आपको बी एच यू टेन है जो कि रेफरल कोड यूज करना है, या फिर भुवनेश टेन, जिससे आपको UPSC, PCS, Defence, Banking thirty plus exam में आप इस रेफरल कोड को काम में ले सकते हैं। अगर आपको कंप्लीट जीके पढ़नी है गाइस पीसीएस तक के लिए, तो आप एसएससी के अंदर प्लस कोर्स ले सकते हैं। वहां पे मैं फाउंडेशन बैच पे हिस्ट्री से मैंने शुरुआत करी है, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। नौ बजे क्लास होती है, चार मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा एक साल या दो साल का लेने पे। और आपको करना क्या है, ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालने हैं, फिर यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है। थर्टी प्लस एग्जाम में से कोई सा भी गोल आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यूपीएससी, आईआईटी, गेट, कैट, जो भी आपका गोल है। एसएससी प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस महीने को सेलेक्ट करें और नीचे की तरफ आपको बी एच यू टेन है जो कि लगाना है। ठीक है, आज का पहला सवाल है, कारगिल विजय दिवस की डैश वर्षगांठ छब्बीस जुलाई को पूरे भारत में मनाई जा रही है। छब्बीस जुलाई को आपको मालूम है कारगिल विजय दिवस हमने मनाया। ऑपरेशन सफेद सागर का नाम सुना होगा, ऑपरेशन विजय का नाम सुना होगा। ठीक है, तो ये मनाई गई और हमने कौन सी वाली मनाई है, नाइनटीन नाइनटी नाइन के अंदर जो है वो हुआ था, तो हमने बाईसवीं दोस्तों यहाँ पे एनिवर्सरी है जो कि मनाई है। ठीक है गाइस, हमारे जो जवान है जिन्होंने अपने देश के लिए जान दी, उन सभी को हमने याद किया। ओके, और हमारे जो कारगिल के वॉर हीरोज थे उन सभी को हमने यहाँ पे याद किया है। चलिए, सरकार द्वारा स्थापित किए जाने के लिए प्रस्तावित राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन का कुल परिव्यय कितना है, यह आपको यहाँ पे बताना है। चलिए बताइए, total outlay of National Research Foundation जो कि गवर्नमेंट के द्वारा प्रपोज किया गया है, पचास हजार करोड़ रुपए का दोस्तों इसका परिव्यय है जो कि बताया गया है। ठीक है, ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो गवर्नमेंट ने प्रपोज किया है कि वो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन जो है उसको सेटअप करेगी। ओके, और टोटल आउटले इसका पचास हजार करोड़ रुपए रखा गया है, पांच सालों के लिए इसको दिया जा रहा है और ये रिसर्च के ऊपर काम करेगी। काफी अच्छी बात है। सरकार ने पिछले वित्तीय वर्ष के दौरान आत्मनिर्भर भारत के तहत डैश के विशेष आर्थिक और व्यापक पैकेज की घोषणा करी है। Special economic and comprehensive package under the Atmanirbhar Bharat. Okay, जल्दी से बताइए, लास्ट फाइनेंशियल ईयर के अंदर आत्मनिर्भर भारत में कितने का पैकेज था? आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, उनतीस लाख करोड़ आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, ध्यान रखना है। चलिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो बाकी तो इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें कुछ। 26 जुलाई को लोकसभा में दिवाला और दिवालियापन संहिता विधेयक 2021 कौन पेश करेगा? Insolvency and bankruptcy code bill 2021 किसके द्वारा पेश किया जाएगा, ये आपको बताना है। ठीक है गाइस, साथ में अगर आप इंडिया की किसी भी सिटी में रहते हो तो अगर आपको लगता है कि आप 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा अगर आप अपने सोशल वेलफेयर के लिए दे सकते हो, एजुकेशन के लिए दे सकते हो, ठीक है, तो आप smile for all society dot O R G के ऊपर जाके वॉलंटियर का फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। इंडिया में 250 सिटीज़ के अंदर वॉलंटियर्स अपने सिटी के ग्रुप बने हुए हैं, व्हाट्सअप ग्रुप बने हुए हैं, मैं भी वहाँ पे कनेक्टेड हूँ, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं किसी बच्चे को एजुकेट करने के अंदर। ओके, आप उनको पढ़ा भी सकते हैं शाम में जाके आधा घंटा, चाहो तो आप किसी बच्चे का एडमिशन करवा सकते हैं। ओके, चलिए कोशिश करिएगा। और अगर आपका कोई दोस्त है जो कि पाँच सौ रुपये पर मंथ पे कर सकता है तो एक बच्चे को वेबसाइट से अडॉप्ट भी कर सकता है ना, आप ऐसा भी हेल्प कर सकते हैं किसी बच्चे की। चलिए, तो यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी, देखो जब हम लोग बात कर रहे हैं बैंक की, बैंक्रप्सी कोड की, तो निर्मला रमन जी है, फाइनेंस मिनिस्टर है, वही है जो कि इस बिल को लेके आएगी। ठीक है गाइज, चलिए, तो इसके अलावा तो कुछ खास इसके अंदर इंपॉर्टेंट नहीं है। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने हाल ही में एक वेब आधारित portal PM cares for children dot in है जो कि लॉन्च किया है? तो देखिए, अगर आपको मालूम है कोविड में एक लाख से भी ज्यादा लोग बच्चों की जो है, बच्चों के पेरेंट्स की मृत्यु हो गई है, किसी के एक फादर, किसी के एक पेरेंट्स की, किसी के दोनों की, है ना। तो अगर कोई चाहे तो इसके ऊपर उस बच्चे की डिटेल डाल सकता है, गवर्नमेंट कनेक्ट करेगी और उसको पूरा हेल्प देगी। दस लाख रुपए तक का अट्ठारह साल की उम्र के बाद में उनको पैसे मिल जाएंगे, एजुकेशन मिल जाएगी। ओके, तो ये डब्ल्यूसीडी मंत्रालय के द्वारा दोस्तों इसको किया गया है। स्मृति ईरानी के पास अभी ये मंत्रालय है, तो उनके द्वारा इसको लॉन्च है जो कि किया गया है। चलिए, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर जिसे यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में चुना गया है, डैश में स्थित है। काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल ये टेंपल दोस्तों थर्टीन सेंचुरी का टेंपल है, बहुत ही फेमस टेंपल है। ओके, और सैंडस्टोन से इसको बना रखा है, आर्किटेक्ट में बहुत ही फेमस है। चाइना में अभी मीटिंग हुई थी और वहां पे हमारे देश की थर्टी नाइन्थ ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन चुकी है, जिसमें थर्टी वन तो हमारी है कल्चरल, सात ओके सात है हमारी नेचुरल और एक हमारी मिक्स्ड है। टोटल थर्टी नाइन। और तेलंगाना की दोस्तों ये पहली साइट है, तेलंगाना की पहली। मैक्सिमम जो है वो महाराष्ट्र के अंदर है। ठीक है गाइस, चलिए तो आप देख सकते हैं रमप्पा टेम्पल भी बोलते हैं इसको। रमप्पा टेम्पल क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो उसके आर्किटेक्ट थे ना वो यही थे। लॉर्ड शिवा को दोस्तों ये डेडिकेटेड है। फोर्टी फोर्थ वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की मीटिंग है जो कि यहाँ पे हुई है। बारह सौ तेरह के अंदर इसका फॉर्मेशन किया गया। तमिलिसाई गवर्नर है, चंद्रशेखर राव यहाँ पे सीएम है, कैपिटल हैदराबाद है। ठीक है गाइज, ये बात आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो हज़ार चौदह में इसका फॉर्मेशन हुआ, तैंतीस डिस्ट्रिक्ट है, हैदराबाद यहाँ पे इसकी कैपिटल है और चंद्रशेखर राव यहाँ पे सीएम है। एक सौ उन्नीस विधानसभा, चालीस विधान परिषद की सीटें हैं, लोकसभा के साथ राज्यसभा की सत्रह सीटें हैं, लोकसभा की सत्रह, राज्यसभा की सात सीटें हैं। ओके चलिए, इसके अलावा वरंगल फोर्ट है, चार मीनार है, हैदराबाद सिटी, वो निजाम निजामाबाद रेलवे स्टेशन है, वाटरफॉल है, ओके, और फलकनामा पैलेस है नीचे ही नीचे लास्ट के अंदर। तेलुगु लैंग्वेज यहाँ पे देखने को मिलती है और सेवेंटी टू परसेंट लिटरेसी रेट है। स्पॉटेड डियर मैमल है, बर्ड इंडियन रूलर है, सेना यहाँ पे फ्लावर और ट्री यहाँ पे दोस्तों प्रोसोपिस है जो कि ट्री है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने यूनेस्को की यूनिसेफ की साझेदारी में कितने राज्यों के सामुदायिक रेडियो स्टेशनों के साथ संचार जागरूकता कार्यशाला कार्यशाला का आयोजन है जो कि किया है, ये आपको बताना है। ठीक है, हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया है कम्युनिकेशन अवेयरनेस वर्कशॉप। ओके, कितने स्टेट के साथ पार्टनरशिप करी है? सोलह राज्यों के साथ में पार्टनरशिप है जो कि यहाँ पे करी गई है। तो हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया है कम्युनिकेशन अवेयरनेस वर्कशॉप है जो कि आयोजित करवाई गई है। ठीक है, यूनिसेफ की बात करें, हेरेंटा हेड है, छियालीस में फॉर्मेशन हुआ, प्रेसिडेंट टॉर है और न्यूयॉर्क के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। ओके चलिए, गृह मंत्री अमित शाह ने सोहरा वनीकरण परियोजना के हिस्से के रूप में डैश में वहारी में पेड़ लगाए। तो दोस्तों यहाँ पे रिसेंटली प्लांटेशन ड्राइव है जो कि लॉन्च करी गई और मेघालय के अंदर अभी गए हुए थे अमित शाह, तो उन्होंने दोस्तों यहाँ पे सोहरा अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट है, ओके अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट है जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया है। ओके गाइस, तो यूनियन मिनिस्टर अमित शाह ने जो है प्लांट किया है ट्री मेघालय के अंदर। Okay, Sohra afforestation project ecologically restoration के लिए एक करोड़ ट्री है जो कि आप अपकमिंग डेज में टोटल लगाए जाएंगे। मेघालय की बात करें, सत्यपाल मलिक यहाँ पे गवर्नर है और सीएम कॉनरेड संगमा शिलोंग है जो कि कैपिटल है। ठीक है गाइज, और यहाँ पे एक राज्यसभा, दो लोकसभा, साठ विधानसभा की सीटें हैं। इंग्लिश ऑफिशियल लैंग्वेज है और ये नौकलखाई फॉल है, आप देख सकते हैं। ठीक है, बाकी तो खैर कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। और हाइना माइना यहाँ पे बर्ड है, स्लीपर यहाँ फ्लावर है, ट्री यहाँ पे गैम्बर है और इंग्लिश पिचहत्तर परसेंट यहाँ पे लिटरेसी रेट है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम बताइए जिन्होंने 26 जुलाई को अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो काफी दिनों से दोस्तों इसकी चर्चा चल रही थी लीडरशिप को चेंज करने को लेकर, और फाइनली जो है येदियुरप्पा जी ने दोस्तों अपना इस्तीफा है जो कि यहाँ पे दे दिया है। एक दो दिन पहले अभी रोने भी लग गए थे, रोते रोते अपने इस्तीफा है जो कि दिया है। थावरचंद गहलोत जो कि यहाँ पे गवर्नर है, ठीक है, आठ बार के एमएलए है जो कि रह चुके हैं, ठीक है गाइस, बेंगलुरु यहाँ पे कैपिटल है, ठीक है। अगला सवाल, आईएफसी ने भारत में किफायती आवास वित्त को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक को 250 मिलियन डॉलर का ऋण है जो कि दिया है? इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन, जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप है उसकी प्राइवेट आर्म है, प्राइवेट कंपनियों को, बैंकों को जो ये पैसा देती है, तो 250 मिलियन डॉलर दिए हैं किसको? एचडीएफसी को, ठीक है गाइस। तो डी आपका सही, ए आपका सही आंसर होगा। एचडीएफसी के अभी सीईओ है शशिधर जी, हेडक्वार्टर मुंबई, 1994 में इसका फॉर्मेशन है जो कि हुआ था। बुदापेस्ट हंगरी में आयोजित 73 क्रीडा वर्ग कैडेट विश्व चैंपियनशिप डैश में किसने स्वर्ण पदक है जो कि जीता है? स्वर्ण पदक बुदापेस्ट हंगरी के अंदर दोस्तों किसने जीता है अभी रिसेंटली? यहाँ पे प्रिया मलिक ने दोस्तों गोल्ड मेडल है जो कि यहाँ पे जीता है। जूनियर रेसलर है दोस्तों, इन्होंने गोल्ड मेडल है जो कि यहाँ पे जीता है, ठीक है। चलिए आप देख सकते हैं बहुत ही जबरदस्त प्लेयर है। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने डैश में तामूरपुर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की आधारशिला है जो कि रखी है। तामूलपुर के बारे में आपको बताना है। तो ये आधारशिला जो रखी गई है, तो जैसा कि आपको मालूम है नॉर्थ ईस्ट के ट्रिप के ऊपर थे, तो अभी गुवाहाटी के अंदर ये मेडिकल कॉलेज है जो कि बनाया जा रहा है। जगदीश मुखी गवर्नर है, हेमंता जी यहाँ पे सीएम है, दिसपुर यहाँ पे कैपिटल है। आरबीआई ने बैंक निवेशकों और रिश्तेदारों को ऋण और अग्रिम प्रदान करने के लिए विभिन्न नियामक प्रतिबंधों को संशोधित किया है। अन्य बैंकों के निवेशकों को अधिकतम कितनी राशि का व्यक्तिगत ऋण है जो कि दिया जा सकता है? जल्दी बताइए। आरबीआई ने रिवाइज किया है रेगुलेटरी रिस्ट्रिक्शन दोस्तों, और यहाँ पे मैक्सिमम पांच करोड़ रुपए के लिए बोला है, रिस्ट्रिक्शन के लिए बोला है बैंक के डायरेक्टर रिलेटिव, ओके, उनको पर्सनल लोन जो है पांच करोड़ तक के ही जो है जो कि मिलेंगे। तो आरबीआई ने दोस्तों बोल दिया है क्योंकि बहुत सारे हाँ, रिश्तेदार जो है बैंक के जो हेड होते हैं उनके लोन ले लेते हैं, फिर वापस जो है देने में काफी दिक्कत होती है। ए के अब्दुल मोमेन जो चर्चा में किस देश के विदेश मंत्री है, मोमेन के बारे में आपको बताना है। अब्दुल मोमेन के बारे में बात करें गाइस, ये कहा क्या है, ये आपके बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर हैं। ओके, रिसेंटली दोस्तों उन्होंने आ, जो महाराष्ट्र में फ्लड आया है, जो रेन हुई है, उसमें <coughs> जो लोगों ने जान गंवाई है ना, उसको लेकर यहाँ पे अभी उन्होंने सहानुभूति है जो कि दिखाई है। तो हैदराबाद बांग्लादेश की बात करें, अब्दुल हमीद प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना, ढाका कैपिटल है, करेंसी टका है जो कि आपको देखने को मिलती है। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण सेशन। अगर आपको Unacademy पे प्लस कोर्स लेना है तो आप किसी भी एग्जाम के लिए ले सकते हैं। रेफरल कोड आपका बी एच यू टेन रहेगा या Bhunesh टेन, जिससे आप टेन परसेंट ऑफ पा सकते हैं। थर्टी प्लस एग्जाम के लिए आप इसको काम में ले सकते हैं। UPSC, PCS, defence, banking, ओके, पीडीएफ वीडियो सब आपको मिल जाएगा, ऐप डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दीजिए। फिर यहाँ पे एसएससी, यूपीएससी, आईआईटी, जो भी आपका थर्टी प्लस एग्जाम में से गोल है, सीडीएस सेलेक्ट करिए, प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन बारह या चौबीस महीने, और नीचे की तरफ बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है। ठीक है गाइस, चलिए आज के क्वेश्चन ऑफ the day देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में शिलोंग में इंटर स्टेट, ये तो सेम ही क्वेश्चन हो गया जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको करवाया है। ठीक है, ओके, तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण सेशन। वापस से मिलते हैं आठ बजे वाली क्लास में। Thank you, good bye and have a nice day. Thank you everyone.